नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम अलवर रियासत के क्षेत्र में पड़ने वाले किसान आंदोलनों की का अध्ययन करेंगे कि अलवर रियासत में कौन कौन से किसान आंदोलन हुए और उनका क्या घटनाक्रम रहा, उसके ऊपर हम प्रकाश डालेंगे। अलवर रियासत के संदर्भ में अगर हम देखें तो सबसे पहला जो आंदोलन था वो सुअरों के प्रश्न पर लेकर आंदोलन। सुअरों के प्रश्न पर जो आंदोलन है, यह आंदोलन 1921-22 में हुआ। यह आंदोलन इस वजह से हुआ कि अलवर रियासत द्वारा जंगली सुअरों का पालन किया जाता था और ये जो जंगली सुअर है ये किसानों की फसलों को नुकसान पहुंचाते थे और किसानों की फसलों को नुकसान पहुँचाने के बावजूद भी इन किसानों द्वारा इन जंगली सुअरों को मारने का अधिकार नहीं था। इस प्रकार किसान इन जंगली सुअरों से बहुत परेशान थे और इसके विरोध में इन्होंने आंदोलन किया। जब इन्होंने आंदोलन शुरू किया तो बाद में जब अलवर रियासत के शासक ने इसको को जानकारी मिली तो अलवर रियासत के शासक द्वारा अलवर किसानों की मांगों को स्वीकार कर लिया गया और किसानों को यह अनुमति मिली कि अगर क्या सूअरों द्वारा किसानों की फसल को ख़राब किया जाता है तो वो उनको मार सकते हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि पहला जो रियासत में, अलवर रियासत में जो आंदोलन हुआ वो जंगली सूअरों के प्रश्न पर हुआ, जो 1921-22 में हुआ और इसमें रियासत द्वारा पाले जाने वाले सुअरों को किसानों को मारने की अनुमति मिली। दूसरा जो किसान आंदोलन था वह 1924-25 में हुआ और यह जो किसान आंदोलन है भू राजस्व में वृद्धि के प्रश्न पर आंदोलन था। 1924-25 में यह आंदोलन हुआ। 1924 में यहाँ के जो अलवर रियासत के जो शासक थे जगदेव सिंह, इन्होंने नई भू राजस्व प्रणाली प्रारंभ की। जब यह नई भू राजस्व प्रणाली प्रारंभ की तो इस नई भू राजस्व प्रणाली में भू राजस्व दर बहुत ज़्यादा थी। इसके परिणामस्वरूप यहाँ पर इस राजस्व प्रणाली और भू राजस्व की ऊँची दर के विरोध में यहाँ पर किसानों ने आंदोलन प्रारंभ किया। जब यह आंदोलन शुरू हुआ तो इस आंदोलन में अधिकांश जो किसान थे वो रा, राजपूत जाति के किसान थे। इस आंदोलन का एक तरह से संगठन की हम बात करें और प्रचार प्रसार की बात करें तो संगठन के लिए यहाँ इस आंदोलन से संबंधित दिल्ली में एक क्षत्रिय महासभा का आयोजन हुआ और पुकार नामक एक जो पत्रिका थी इसके द्वारा इस आंदोलन का काफ़ी प्रचार प्रसार किया गया। इस आंदोलन की मांग मांगों को उठाया गया और आगे की रणनीति तय करने के लिए इस आंदोलन की एक बैठक नीमूचाना में बुलाई गई। यह बैठक 13 मई 1925 को नीमूचाना नामक स्थान पर हुई। इस बैठक में किसानों की ये जो सभा हो रही थी इस पर किसान अलवर रियासत के सैनिकों द्वारा गोलीबारी की गई, जिसके परिणामस्वरूप लगभग हजारों की संख्या में किसान मारे गए। इस प्रकार यह इस घटना को हम नीमूचाना हत्याकांड के नाम से जानते हैं। तो नीमूचाना हत्याकांड जो कि 13 मई 1925 को किसानों की एक सभा पर अलवर रियासत के सैनिकों द्वारा जो गोलीबारी की गई उसी को हम नीमूचाना हत्याकांड के नाम से जानते हैं। गांधी जी ने इस नव नीमूचाना हत्याकांड को डबल डेरिज्म की संज्ञा दी अपने हरिजन नामक समाचार पत्र में। तो गांधी जी ने डबल डेरिज्म नामक, डबल डेरिज्म किस घटना को कहा? नीमूचाना को। तो यह दूसरा आंदोलन था। इस नीमूचाना की घटना के बाद यह आंदोलन समाप्त हो गया। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो अलवर रियासत का दूसरा किसान आंदोलन था वह विफल रहा। अलवर रियासत का तीसरा जो किसान आंदोलन था वह मेव किसान आंदोलन था। मेव किसान आंदोलन की बात करें तो मेव किसान आंदोलन बेसिकली अलवर और भरतपुर दोनों रियासत के अधीन वाला जो क्षेत्र है, जिसमें मेव जाति की, मेव वर्ग की विषय बहुत बहुतायत है, तो उस क्षेत्र में यह आंदोलन हुआ और इस आंदोलन का नेतृत्व मोहम्मद अली द्वारा किया गया। मोहम्मद अली द्वारा यह आंदोलन चलाया गया और प्रारंभ में तो यह आंदोलन सही चला और सही दिशा में चल रहा था, किसानों की मांगों को लेकर हो रहा था, लेकिन यहाँ पर अधिकांश किसान मुस्लिम जाति से संबंधित थे और जबकि अधिकांश जमींदार हिंदू से संबंधित थे। कालांतर में चूँकि मुस्लिम और हिंदुओं के मध्य यह संघर्ष बढ़ने लगा और ये विरोधा विरोधी धर्मों के बीच एक संघर्ष के रूप में सामने आया। इस प्रकार आगे चलकर इस आंदोलन ने सांप्रदायिक स्वरूप ग्रहण कर लिया और जब सांप्रदायिक स्वरूप ग्रहण कर लिया तो उसके बाद यह आंदोलन विफल रहा, यह आंदोलन सफल नहीं हो पाया। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो मेव किसान आंदोलन है, जिसको, जो कि जिसका क्षेत्र अलवर और भरतपुर रियासत के अधीन था, जिसका नेतृत्व मोहम्मद अली ने किया, जो किसानों की मांगों को लेकर प्रारंभ हुआ, लेकिन कालांतर में सांप्रदायिकता का स्वरूप ले लेने के कारण यह आंदोलन विफल रहा। धन्यवाद।